नगर निगमिंदौर द्वारा ट्रेंचिंग ग्राउंड पर वर्षों से डंप किये हुए 12 लाग टन से अधिक 70-80 साल पुराने कच्रे को बायो रेमिडियेशन प्रक्रिया द्वारा उपचारित कर सॉयल में कन्वर्ट किया जा रहा है इस प्रक्रिया में सबसे पहले ओल्ड वेस्ट डंप्स को लूज कर बायो कल्चर का छिड़काफ किया जाता है तथा बिंड्रोज बना कर 10 दिनों के लिए छोड़ दिया जाता है ताकि कम्पोस्टिंग प्रक्रिया बढ़ाने वाले जीवाडवों की व्रिधी हो सके उसके बाद इस वेस्ट की स्क्रीनिंग वच्छनाई के बाद उच्च गुणवत्ता की मिट्टी या सोयल प्राप्थ होती है इस मिट्टी को बायो रेमिडाइजड एरिया में फैला कर हरित खेत्र विक्सित किये जा रहे हैं जहां विबिन प्रकार के पेड़ पौधे रो वेस्ट को बायो रेमिडियेशन फ्रक्रिया द्वारा उपचारित किया गया है तथा संपूर्ण पुराने वेस्ट को अगले चार वर्षों में उपचारित कर हरित खेत्र में परिवर्तित करने की वर्षवार कार्य योजना तयार कर क्रियान वियन शुरू कर दिया गया है इस पूरे प्रोजेक्ट में हमें जो कॉस्ट आई है वो लगबग लगबग साड़े 400 रूपे प्रति क्यूबिक मीटर आई है और जो इसमें मशीन लगती हैं अभी हमने एक ट्रॉमेल मशीन लगाई है और इसमें पूरा करीब करीब 40 लाग रूपे उसका खर्च आता है क्यूंकि यह हर शहर की समस्या है और अगर हम इस कॉस्ट में कर पाएंगे तो यह पुराने डंफ वेस्ट को एन्वार्मेंटली सबसे सेफ मेथड है ट्रीट करने का और इसके बाद में हम उसको ट्रीट करके या तो उस लैंड को हम कमर्शल यूटलाइजेशन कर सकते हैं और या फिर हम उसको जो है सिटी फॉरेस्ट में कनवर्ड कर सकते हैं